नमस्कार, मैं नीना गुप्ता आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल में। जैसा कि आप जानते हैं, दिन पर दिन हमारा चैनल sai jevanmala प्रगति के पथ पर अग्रसर है। इसका श्रेय आप सभी साईं भक्तों को जाता है। जिस तरह हमने आपको एक एक एपिसोड में, हर एपिसोड में साईं चरित्र की कथाएं बतलाई हैं, जिसे सुनकर आपने साईं पर तो विश्वास किया ही होगा। तो क्यों ना आज हम आपको अध्याय 29 बतलाएं, जिसे सुनकर आप साईं के प्रति अपनी आस्था बरकरार रखें। तो चलिए आज हम आपको अध्याय 29 बतला रहे हैं, जिसमें कि उपासना की नूतन पद्धति अपने ही गुरु से अभिन्न रखो, हरिश्चंद्र पितले की कथा, श्री अंबेडकर की कथा, उपासना की नूतन पद्धति। संसार में स्थूल, सूक्ष्म, चेतन और जड़ आदि जो कुछ भी दिखाई दे रहा है वह सब एक ही ब्रह्मा है और इसी एक अद्वितीय ब्रह्मा को हम भिन्न भिन्न नामों से संबोधित करते तथा भिन्न भिन्न दृष्टियों से देखते हैं। जिस तरह अंधेरे में पड़ी हुई एक रस्सी या हार को हम भ्रमवश सर्प समझ लेते हैं, वैसे ही हम समस्त पदार्थों के केवल बाहरी स्वरूप को ही देखते हैं, ना कि उनके सत्य स्वरूप को देखते हैं। एकमात्र सदगुरु ही हमारी दृष्टि से माया का आवरण दूर कर हमें वस्तुओं के सत्य स्वरूप का यथार्थ में दर्शन करा देने में समर्थ है। श्री हेमाड पंत द्वारा वर्णित इस सर्वथा नूतन पद्धति के अनुसार कि सदगुरु के पाद प्रक्षालन के निमित्त आनंद अश्रु के उष्ण जल का प्रयोग करो, उन्हें सत्य प्रेम रूपी चंदन का लेप कर दृढ़ विश्वास रूपी वस्त्र पहनाओ तथा कोमल और एकाग्र चित्त रूपी फल उन्हें अर्पित करो। भाव रूपी बुक्का और उनके श्री मस्तक पर लगा भक्ति की कछनी बांध अपना मस्तक उनके चरणों पर रखो। इस प्रकार श्री साईं बाबा को समस्त आभूषण से विभूषित कर उन्हें अपना सर्व निराचावर कर दो। उष्णता दूर करने के लिए सदा भाव की चमर डुलाओ। इस प्रकार आनंददायक पूजन कर उनसे प्रार्थना करो, हे साईं, हमारी प्रवृत्ति अंतर्मुखी बना दो, सत्य और असत्य का विवेक दो तथा सांसारिक पदार्थों से आसक्ति दूर कर हमें आत्मानुभूति प्रदान करो। हम अपने शरीर और प्राण आदि श्री चरणों में अर्पित करते हैं। हम अपने शरीर और प्राण आपके श्री चरणों में अर्पित करते हैं। हे साईं, हमारे शरीर और मन को तुम अपनी इच्छा अनुसार चलने दो तथा हमारे चंचल मन को अपने चरणों की शीतल छाया में विश्राम दो।
अपने ही गुरु से अभिन्नता रखो। एक बार पंत नामक एक भक्त और अन्य सदगुरु के शिष्य को शिरडी पधारने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। उनकी शिरडी आने की इच्छा तो न थी, परंतु मेरे मन कछु और है, विधाता के कछु और वाली कहावत चरितार्थ हुई। वे रेल द्वारा यात्रा कर रहे थे, जहां उनके बहुत से मित्र व संबंधियों से अचानक ही उनकी भेंट हो गई, जो कि शिरडी यात्रा पर जा रहे थे। उन लोगों ने उनसे शिरडी तक साथ साथ चलने का प्रस्ताव किया। पंत यह प्रस्ताव अस्वीकार न कर सके। तब वे सब लोग बम्बई में उतरे और पंत विरार में उतरकर अपने सदगुरु से शिरडी प्रस्थान करने की अनुमति लेकर तथा आवश्यक खर्च आदि का प्रबंध कर सब लोगों के साथ रवाना हो गए। वे प्रातःकाल वहां पहुंच गए और लगभग 11 बजे मस्जिद गए। वहां पूजनार्थ भक्तों का एकत्रित समुदाय देख सबको अति प्रसन्नता हुई, परंतु पंत को अचानक ही मूर्छा आ गई और वे शुद्ध होकर वहीं गिर पड़े। तब सब लोग भयभीत होकर उन्हें स्वस्थ करने के समस्त उपचार करने लगे। बाबा की कृपा से और मस्तक पर जल के छींटे देने से वे स्वस्थ हो गए और ऐसे उठ बैठे जैसे कि नींद से जागे हों। त्रिकालज्ञ बाबा ने यह जानकर कि यह अन्य गुरु का शिष्य है, उन्हें अभयदान देकर गुरु में ही उनके विश्वास को दृढ़ करते हुए कहा कि कैसे भी आओ, परंतु भूलो नहीं, अपने ही स्तंभ को दृढ़तापूर्वक पकड़कर सदैव स्थिर हो, उनसे अभिन्नता प्राप्त करो। संत तुरंत इन शब्दों का मतलब समझ गए। उन्हें उसी समय अपने सदगुरु की स्मृति हो आई। उन्हें बाबा के इस अनुग्रह की जीवन भर स्मृति बनी रही। अब हम आपको बतलाते हैं हरिश्चंद्र पितले की कथा। हरिश्चंद्र पितले जो कि बम्बई में रहते थे, उनका पुत्र बहुत दिनों से मिर्गी रोग से पीड़ित था। उन्होंने अनेक प्रकार की देसी विदेशी दवाई कराई, परंतु उन्हें कोई भी लाभ न हुआ। अब केवल यह उपाय शेष रह गया था कि किसी संत के चरणों की शरण ली जाए। पितले ने सन 1990 में दासगणु से कीर्तन सुना तो उन्हें ज्ञात हुआ कि श्री साईं बाबा के केवल कर स्पर्श तथा दृष्टि मात्र से ही असाध्य रोग समूल नष्ट हो जाते हैं। तब उनके मन में भी श्री साईं बाबा के शुभ दर्शन की तीव्र इच्छा जागृत हुई। यात्रा का प्रबंध कर भेंट देने हेतु फलों की टोकरी लेकर पत्नी और बच्चों सहित वे शिरडी पधारे। मस्जिद पहुंचकर उन्होंने चरण वंदना की तथा अपने रोगी पुत्र को उनके श्री चरणों में डाल दिया। बाबा की दृष्टि उस पर पड़ते ही उसमें एक विचित्र परिवर्तन हो गया। बच्चे ने आंखें फेर दी और बेसुध होकर गिर पड़ा। उसके मुंह से झाग निकलने लगे तथा शरीर पसीने से भीग गया और ऐसा लगने लगा कि उसके प्राण निकलने ही वाले हैं। यह देखकर उसके माता पिता अत्यंत निराश होकर घबराने लगे। बच्चे को बहुधा थोड़ी मूर्छा तो अवश्य आ जाया करती थी, परंतु यह मूर्छा दीर्घकाल तक रही। माता की आंखों से आंसुओं की धारा बह रही थी।
वह आर्तनाद करके रोने लगी, जोर जोर से आवाज करके रोने लगी। तब बाबा ने उसे सांत्वना देते हुए कहा, धैर्य धारण करते हुए कहा कि बच्चे को अपने निवास स्थान पर ले जाओ, वह आधा घंटे के पश्चात होश में आ जाएगा। तब उन्होंने बाबा के आदेश का तुरंत पालन किया। बाबा के वचन सत्य निकले। जैसे ही उसे बाड़े में लाए कि बच्चा स्वस्थ हो गया और पितले परिवार को महान हर्ष हुआ और उनका संदेह दूर हो गया। श्री पितले अपनी धर्म पत्नी सहित बाबा के दर्शनों को आए और अति विनम्र होकर आदरपूर्वक चरण वंदना कर पाद सेवन करने लगे। मन ही मन बाबा को धन्यवाद दे रहे थे। तब बाबा ने मुस्कुराकर कहा कि क्या तुम्हारे समस्त विचार और शंकाएं मिट गईं? जिन्हें विश्वास और धैर्य है उनकी रक्षा तो श्री हरि अवश्य करेंगे। श्री पतले एक धनाढ्य व्यक्ति थे, इसलिए उन्होंने अधिक मात्रा में मिठाई बांटी और उत्तम फल तथा पान बीड़े बाबा को भेंट किए। श्रीमती पितले सात्विक वृत्ति की महिला थी। वे एक स्थान पर बैठकर बाबा की ओर प्रेमपूर्ण दृष्टि से निहारा करती थी। उनकी आंखों से प्रसन्नता के आंसू गिरते थे। उनका मृदु और सरल स्वभाव देखकर बाबा बहुत ही प्रसन्न हुए। शिरडी में कुछ दिन सुखपूर्वक व्यतीत कर पितले परिवार ने बाबा के समीप मस्जिद में जाकर और चरण वंदना कर शिरडी से प्रस्थान करने की अनुमति मांगी। बाबा ने उन्हें उदी देकर आशीर्वाद दिया। पितले को पास बुलाकर वे कहने लगे कि बापू, पहले मैंने तुम्हें 2 रुपये दिए थे और अब मैं तुम्हें 3 रुपये देता हूँ। इन्हें पूजा गृह में रखकर नित्य इसका पूजन करो, इससे तुम्हारा कल्याण होगा। श्री पितले ने इन्हें प्रसाद स्वरूप ग्रहण कर बाबा को पुनः साष्टांग प्रणाम किया तथा आशीष के लिए प्रार्थना की। उन्हें यह विचार भी आया कि प्रथम अवसर होने के कारण मैं इसका अर्थ समझने में असमर्थ हूँ कि 2 रुपये मुझे कब दिए थे। वे इस बात का स्पष्टीकरण करना चाहते थे, परंतु बाबा मौन ही रहे। बम्बई पहुंचने पर उन्होंने अपनी वृद्ध माता को शिरडी की पूरी वार्ता सुनाई और उन 2 रुपयों की बात भी उनसे कही। उनकी माता को भी पहले पहल तो कुछ समझ में न आया, परंतु पूरी तरह विचार करने पर उन्हें एक पुरानी घटना की याद आई जिससे यह समस्या हल कर दी गई। उनकी वृद्ध माता कहने लगी, जिस प्रकार तुम अपने पुत्र को लेकर श्री साईं बाबा के दर्शन को गए थे, ठीक उसी प्रकार तुम्हें लेकर तुम्हारे पिता कई वर्षों पहले अकलकोट महाराज के दर्शन के गए थे। महाराज पूर्ण सिद्ध योगी, त्रिकालज्ञ और बड़े उदार थे। तुम्हारे पिता परम भक्त थे, इस कारण उनकी पूजा स्वीकार हुई। तब महाराज ने उन्हें पूजनार्थ में 2 रुपये दिए थे, जिनकी उन्होंने जीवन पर्यंत पूजा की। उनके पश्चात उनकी पूजा यथाविधि न हो सकी और रुपये खो गए। कुछ दिनों के उपरांत उनकी पूर्ण विस्मृति भी हो गई। तुम्हारा भाग्य है जो श्री अकलकोट महाराज ने साईं रूप में तुम्हें अपने कर्तव्यों और जन की स्मृति कराकर आपत्तियों से मुक्त कर दिया है। अब भविष्य में जागरूक रहकर समस्त शंकाएं और सोच विचार छोड़कर अपने पूर्वजों का स्मरण व रिवाजों का अनुसरण कर उत्तम प्रकार का आचरण करो। अपने कुल देव तथा इन रुपयों की पूजा कर उनके यथार्थ स्वरूप को समझो और संतों का आशीर्वाद ग्रहण करने में ही गौरव समझो। श्री साईं समर्थ ने दया कर तुम्हारे हृदय में भक्ति का बीज बो दिया है और भक्ति का बीजारोपण कर दिया है, और अब तुम्हारा कर्तव्य है कि तुम उसकी वृद्धि करो। माता के मधुर वचन मृत का पान कर श्री पित्तले को अत्यंत ही हर्ष हुआ। उन्हें बाबा की सर्वज्ञता विदित हो गई और उनके दर्शन का भी महत्व जान गया। इसके पश्चात वे अपने व्यवहार में अधिक सचेत हो गए। अब हम आपको श्री अंबेडकर की कथा बतलाते हैं। पुणे के श्री गोपाल नारायण अंबेडकर बाबा के परम भक्तों में से एक थे, जो कि ठाणा जिला और जवाहर स्टेट के आबकारी विभाग में 10 वर्षों से कार्य कर रहे थे। वहां से सेवानिवृत्ति होने पर उन्होंने अन्य नौकरी ढूंढी, परंतु वे सफल न हुए। तब उन्हें दुर्भाग्य ने चारों ओर से घेर लिया, जिससे उनकी आर्थिक स्थिति और भी अत्यधिक दयनीय हो गई। ऐसी परिस्थिति में उन्होंने 7 वर्ष व्यतीत किए। वे प्रति वर्ष शिरडी जाते और अपनी दुखदाई कथा बाबा को सुनाते थे। सन 1916 में उनकी स्थिति और भी अधिक चिंताजनक हो गई। तब उन्होंने शिरडी जाकर आत्महत्या करने की ठानी। इसलिए वे अपनी पत्नी को साथ लेकर शिरडी आए और वहां 2 महीने तक ठहरे। एक रात्रि को दीक्षित वाड़े के सामने एक बैलगाड़ी पर बैठे बैठे उन्होंने कुएं में गिरकर अपने प्राण को अंत करने का सोचा। साथ ही बाबा ने उनकी रक्षा करने का निश्चय किया। नज़दीक ही एक भोजनालय के मालिक श्री शगुन मेरू नायक ठीक उसी समय बाहर आकर उनसे इस वार्तालाप करने लगे कि क्या आपने कभी भी अक्कलकोट महाराज की जीवनी पढ़ी है? फिर सगुन से पुस्तक लेकर उन्होंने पढ़ना प्रारंभ कर दिया। पुस्तक पढ़ते पढ़ते वे एक ऐसी कथा पर पहुंचे जो इस प्रकार थी। श्री अक्कलकोट महाराज के जीवन काल में एक व्यक्ति बहुत ही असाध्य रोग से पीड़ित था। जब वह किसी प्रकार भी कष्ट न सह सका तो वह बिल्कुल निराश हो गया और एक रात्रि को कुएं में कूद पड़ा। चच्चणी महाराज वहां पहुंच गए और उन्होंने स्वयं अपने हाथों से उसे बाहर निकाला। वे उसे समझाने लगे कि तुम्हें अपने शुभ अशुभ कर्मों का फल अवश्य भोगना चाहिए। यदि भोग अपूर्ण रह गया हो तो पुनर्जन्म धारण करना पड़ेगा। इसलिए मैं तुम्हें ये श्रेय कर है कि कुछ काल तक उन्हें सहन कर पूर्व जन्मों के कर्मों का भोग समाप्त कर सदैव के लिए मुक्त हो जाओ। यह सामयिक और उपयुक्त कथा पढ़कर अंबेडकर को महान आश्चर्य हुआ और वे द्रवित हो गए। बाद में वे बाबा के आशीर्वाद से जीवन में उन्नति करते गए। इस तरह हमने आज आपको अध्याय 29 बतलाया है। अगले एपिसोड में हम आपको साई चरित्र का अध्याय 30 बतलाएंगे। तब तक के लिए om sai ram, om sai ram, om sai Ram.
नमः।